नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका स्वागत है आज के इस नए video में। तो फ्रेंड्स, इस video में हम बात करने वाले हैं स्मार्ट वॉच के ai voice फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों, ये जो मेरा fire boltt का टॉक 2 है स्मार्ट वॉच, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसमें voice assistant का एक फीचर दिया गया है। कैसे इसका यूज़ करना है, कैसे इसको चालू करना है, मैं इस video में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन से जो स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करना होगा। तो कनेक्ट करने के लिए ऑलरेडी मैंने video बना रखा है। ये जो दोस्तों fire boltt का डाफिट ऐप आता है, इसको सिंपली आपको डाउनलोड करना है। छोटा सा यहाँ पे setup करना होगा प्रोफाइल। उसके बाद यहाँ पे देखिए बोल रहा है अलाउ करने के लिए, ब्लूटूथ अलाउ करने के लिए, तो यहाँ पे हम कर देते हैं नोटिफिकेशन को डोंट अलाउ कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमको क्या करना है, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हमको चेक कर लेना है कि जो हमारा स्मार्ट वॉच है वो कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे देखिए कनेक्टेड लिख के आ गया है और 79% जो चार्ज है बैटरी वो अब शो कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, कनेक्ट तो यहाँ पे हो जाता है डाफिट से अपना स्मार्ट वॉच, लेकिन यहाँ पे कोई भी फीचर वर्क नहीं करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे डायल का जो फ़ोन डायलर है वो भी यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, म्यूजिक प्लेयर भी यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, और ai voice भी यहाँ पे कनेक्ट नहीं है, ऐसा लिख रहा है कि आपका फ़ोन से कनेक्ट नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसा क्यों हो रहा है मैं सबसे पहले यही बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्लूटूथ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यह जो अपना आपका जो स्मार्ट वॉच कनेक्ट हुआ है उसके आगे एक सेटिंग दिख रही होगी। सिंपली सेटिंग पे क्लिक करके और कॉल का और ऑडियो का दोनों का ऑप्शन आपको यहाँ पे अलाउ कर, जैसे ही ऑडियो का आपने यहाँ पे अलाउ किया तो यहाँ पे देखिए प्लीज़ टॉक टू यहाँ पे बताने लग गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहला स्टेप तो आपको ये कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद जब आप यहाँ पे ai voice पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे खुल के आ गया, ai voice यहाँ पे वर्क करने लग गया। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ बोलता हूँ तो ये सुनता नहीं है, क्यों बोल रहा है टाइप करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, किसी किसी फ़ोन में दोस्तों यहाँ पे खुलता भी नहीं है ये, तो उसके लिए आपको सिंपली माइक्रोफोन को यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा ताकि ये हमारी बातें सुन सके। तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा सेटिंग में। तो फ़ोन के सेटिंग में आपको जाना है। तो फ़ोन के सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पे चले जाना है ऐप्स में। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपके भी फ़ोन में यहाँ पे ऐप्स दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए ऐप्स पे क्लिक करते ही सारे खुल गया, या फिर आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर का ऑप्शन आ रहा होगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा गूगल। तो देखिए यहाँ पे गूगल आ गया है। तो गूगल पे सिंपली आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद परमिशंस में आपको क्लिक कर लेना है। परमिशंस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जो अपना माइक्रोफोन का जो नॉट अलाउड में है माइक्रोफोन, तो इसको अलाउ कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम इसको अलाउ करेंगे तो यहाँ पे अलाउ हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए आप यहाँ पे चला गया है अलाउ में। अलाउ में करने के बाद सिंपली आपको इसको कट करना है। कट करने के बाद जब आप यहाँ पे गूगल असिस्टेंट को क्लिक करेंगे तो जो बोलेंगे वो करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम यहाँ पे पूछने वाले हैं वेदर टुडे, वेदर टुडे,
आज वृंदावन में अधिकतम तापमान 27 और न्यूनतम तापमान 19 के अनुमान के साथ कुछ जगह बादल गरजेंगे और आंधी चलेगी।
ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप अपना गूगल असिस्टेंट को यूज़ करते हैं।
अभी तापमान 24 है और बादल छाए।
आप अगर इसको बोलते हैं कि ओपन कैमरा, तो ओपन कैमरा ओपन कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इसको बोलूँ, यहाँ पे आप देखिए ओपन कैमरा,
समझ गई।
देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कैमरा को ओपन कर दिया। कई लोगों को ये दोस्तों प्रॉब्लम होती है जब यहाँ पे स्मार्ट वॉच से कनेक्ट कर देते हैं और फोन भी लगाते हैं या फिर आप यूट्यूब चलाते हैं या फिर कुछ भी करते हैं तो सारा साउंड यहाँ पे इसी स्मार्ट वॉच में शो होने लगता है। तो यहाँ पे किसी किसी को प्रॉब्लम आती है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम यूट्यूब चलाते हैं, यहाँ पे यूट्यूब चलाएंगे तो यहाँ पे फ़ोन का साउंड नहीं सुनाई देगा आपको। यहाँ पे देखिए, देख रहे हैं फ़ोन का आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे प्रॉब्लम आती है, या देखिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, आपका क्योंकि यहाँ पे आपको मोबाइल में ही साउंड चाहिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, तो सिंपली आपको फिर से ब्लूटूथ पे क्लिक कर लेना है। ब्लूटूथ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेटिंग पे जाके और ऑडियो का जो है आपको यहाँ पे ऑफ कर देना है, ताकि आप जब यहाँ पे यूट्यूब यूज़ करें या फिर फ़ोन अपना यूज़ करें तो फ़ोन का साउंड फ़ोन में सुनाई दे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज का ये छोटा सा वीडियो दोस्तों इसी टॉपिक पे था कि आप ai voice को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, स्मार्ट वॉच या फिर उसके फीचर्स के बारे में कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका जवाब जरूर दिया जाएगा कमेंट करके या फिर वीडियो बना के। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।